Anandam silks Aadi shopping போடு தில்லே.
Anandam silks ஆடி தள்ளுபடி செம்ம ஜாலி ஆடி ஆஃபர் ஐந்து முதல் ஐம்பது பர்சன்ட் வரை.
பிரதமர் உரையாற்றுகிறார் பட்ஜெட் குறித்து நம்ம பார்த்துட்டு தொடர்ந்து பேசுவோம்.
पर ले जाने वाला बजट है। पिछले 10 वर्षों में 25 करोड़ लोग गरीबी से बाहर निकले हैं। ये जो न्यू मिडिल क्लास बना है, यह बजट उनके सशक्तिकरण की निरंतरता का बजट है। इन नौजवानों को अनगिनत नए अवसर देने वाला बजट है। इस बजट से शिक्षा और स्किल को नई स्केल मिलेगी। ये मिडिल क्लास को नई ताकत देने वाला बजट है। ये जनजातीय समाज, दलित, पिछड़ों को सशक्त करने की मजबूत योजनाओं के साथ आया है। इस बजट से महिलाओं की आर्थिक भागीदारी सुनिश्चित करने में मदद मिलेगी। इस बजट से छोटे व्यापारियों, एमएसएमईज को, यानी कि लघु उद्योगों का, उसकी प्रगति का नया रास्ता मिलेगा। बजट में मैन्युफैक्चरिंग पर भी बल है, इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी बल है। इससे आर्थिक विकास को नई गति मिलेगी और गति को भी निरंतरता मिलेगी। साथियों, रोजगार और स्वरोजगार के अभूतपूर्व अवसर बढ़, ये हमारी सरकार की पहचान रही है। आज का बजट इसे और सुदृढ़ करता है। देश और दुनिया ने पीएलआई स्कीम की सफलता देखी है। अब इस बजट में सरकार ने एम्प्लॉयमेंट लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम की घोषणा की है। इससे देश में करोड़ों करोड़ों नए रोजगार बनेंगे। इस योजना के तहत जीवन में पहली नौकरी पाने वाले युवा की पहली तनख्वाह हमारी सरकार देगी।
स्किल डेवलपमेंट और उच्च शिक्षा के लिए मदद हो या फिर एक करोड़ नौजवानों को इंटर्नशिप की योजना, इससे गांव के गरीब के मेरे नौजवान साथी, मेरे बेटे बेटी देश की टॉप कंपनियों में काम करेंगे। उनके सामने संभावनाओं के नए द्वार खुलेंगे। हमें हर शहर, हर गांव, हर घर एंटरप्रेन्योर्स बनाना है। इसी उद्देश्य से बिना गारंटी के मुद्रा लोन की लिमिट को 10 लाख से बढ़ाकर 20 लाख रुपए किया गया है। इससे छोटे कारोबारियों, विशेष रूप से महिलाओं, दलित, पिछड़े, आदिवासी परिवारों में स्वरोजगार को बल मिलेगा। साथियों, हम सब लोग मिलकर भारत को ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब बनाएंगे। देश का एमएसएमई सेक्टर मध्यम वर्ग से जुड़ा हुआ है। एक प्रकार से एमएसएमई सेक्टर की ओनरशिप मध्यम वर्ग ही है और इसी सेक्टर से गरीबों को ज्यादा से ज्यादा रोजगार भी मिलता है। छोटे उद्योगों की बड़ी ताकत उस दिशा में हमारा अहम कदम है। इस बजट में एमएसएमई के लिए ईज ऑफ क्रेडिट बढ़ाने वाली नई योजना का ऐलान किया गया है। मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपोर्ट्स इकोसिस्टम को हर जिले तक ले जाने के लिए बजट में अहम घोषणा की गई है। ई कॉमर्स, एक्सपोर्ट हब्स और फूड क्वालिटी टेस्टिंग के लिए 100 यूनिट्स ऐसे कदमों से वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट अभियान को गति मिलेगी। साथियों, ये बजट हमारे स्टार्टअप्स के लिए, इनोवेशन इकोसिस्टम के लिए ढेर सारे नए अवसर लेकर आया है। स्पेस इकोनॉमी को बढ़ावा देने के लिए एक हजार करोड़ रुपए का फंड हो, एंजल टैक्स हटाने का फैसला हो, ऐसे कई सारे कदम इस बजट में उठाए गए हैं। साथियों, रिकॉर्ड हाई कैपेक्स इकोनॉमी का एक ड्राइविंग फोर्स बनेगा। बारह नए इंडस्ट्रियल नोड्स, देश में नए सैटेलाइट टाउन्स का विकास और चौदह बड़े शहरों के लिए ट्रांजिट प्लान्स, इससे देश में नए इकोनॉमिक हब विकसित होंगे और बहुत बड़ी संख्या में नए रोजगार बनेंगे। साथियों, आज डिफेंस एक्सपोर्ट्स रिकॉर्ड स्तर पर है। इस बजट में डिफेंस सेक्टर को आत्मनिर्भर बनाने के लिए अनेक प्रावधान किए गए हैं। आज पूरी दुनिया में भारत के प्रति आकर्षण बढ़ा है और भारत में टूरिज्म के क्षेत्र में नई संभावनाएं बनी हैं। टूरिज्म क्षेत्र गरीब और मध्यम वर्ग के लिए कई अवसर लेके आता है। इस बजट में टूरिज्म क्षेत्र पर भी विशेष बल दिया गया।
இன்று தாக்கல் செய்யப்பட்ட மத்திய பட்ஜெட் குறித்து பிரதமர் திரு நரேந்திர மோடி உரையாற்றிக் கொண்டிருக்கிறார். புதிய நடுத்தர வர்க்கத்தை உருவாக்கும் பட்ஜெட் இது என்று தெரிவித்திருக்கிறார்.
साथियों, एनडीए सरकार ने पिछले दस साल में सुनिश्चित किया कि गरीब और मध्यम वर्ग को लगातार टैक्स से राहत मिलती रहे।
கடந்த பத்து ஆண்டுகளில் ஐம்பது கோடி பேரை வறுமையிலிருந்து மீட்டிருப்பதாகவும் அவர் குறிப்பிட்டிருக்கிறார். நிரந்தர வருவாய் தரும் பட்ஜெட் இது என்று அவர் குறிப்பிட்டிருக்கிறார். கல்வித்திறனை, வேலைவாய்ப்பு திறனை அதிகரிக்கும் பட்ஜெட் என்று குறிப்பிட்டிருக்கிறார்.
इस बजट में भी इनकम टैक्स में कटौती और स्टैंडर्ड डिडक्शन में भी वृद्धि का फैसला लिया गया।
மகளிர், பழங்குடியினர், சிறு வியாபாரிகள் ஆகியோருக்கு பலன் கிட்டும். நிரந்தர நிலையான வளர்ச்சியை இந்த பட்ஜெட் ஊக்குவிக்கும், கோடிக்கணக்கான புதிய வேலைவாய்ப்புகளை உருவாக்கும் அப்படிலாம் குறிப்பிட்டிருக்கிறார் இந்த பட்ஜெட் குறித்து.
टीडीएस के नियमों को भी सरल किया गया।
ஆனந்தம் சில்க்ஸ் ஆடி தள்ளுபடி, செம்ம ஜாலி ஆடி ஆஃபர் ஐந்து முதல் ஐம்பது பர்சன்ட் வரை.